दोस्तो स्वागत है आपका उत्राखंड हील प्रोडेक्ट की एक और नई वीडियो के साथ आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्राखंड हील प्रोडेक्ट द्वारा निर्मिर पहाडी नमक के बारे में पहाडी नमक अपने चटपटे टेस्ट के कारण जाना जाता है इस नमक को बनाने के लिए चटटानी नमक का परियोग किया जाता है हिमालेन पिंक सॉल्ट का यूज भी इसको बनाने में किया जाता है ना सिर्फ नमक बल्के कई प्रकार के मसालों के योग से बनाया जाता है। जिसमें प्रमुक है जख्या, हरधनिया, प्याज, लसन, अद्रक और काला नमक। पहाडी नमक को बनाने के लिए आधूनिक यंत्रों का उप्योग ना करकर, पुरानी परम्परा को बरकरार रखते वे सिल्बट्टों का यूज किया जाता है। जिससे हमारे स्वाद में चार चांद और लग जाते हैं। प्रियोग में लाई जाने वाली सामागरी के अलावा, सिल्बट्टे में पीसे मसालों में भी स्वास्त लाब छिपेवे होते हैं। आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा कि पत्थर की सिला में कई प्रकार की प्राकरतिक खनीज के तत्वप पाए जाते हैं। इसलिए जब भी आप इसमें PCV चीज का सेवन करते हैं तो ये खनीज तत्वप बिमारियों को आपकी सरीर में जाकर जड़ से खतम करने का काम करते हैं। क्योंकि पत्थरों का खनीज सरीर की रोग प्रतिरोधक खमता को इतना बढ़ा देता है कि बिमारिया आपको सीधे तौर पर असर नहीं करती। जहां गर्मियों के मौसम में हम किसी ठंडे पेपधार का उप्योग करने से हिचकिचा रहे हैं बड़ती महमारी को देखते हैं। उस समय सलाद हम लोगों के लिए एक मात्र विकल्प बसता है। इसका परियोग आप खीरे इत्यादी के साथ करते हैं तो यकीनन ये बहुत बहतरीन हो जाता है। तथा आप इसका परियोग फलो इत्यादियों को खाने में भी कर सकते हैं। पहाडी नमक अपनी इन सभी खूबियों के कारण चाना जाता है। घर बैठे आप इस प्रोड़क्ट को मंगवा सकते हैं हमारी वेफसाइट से ओडर कीजिए जो की है www.ukhealproduct.com अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते आने वाले नए प्रोड़क्ट की जानकारी के लिए आप प्रोड़क्ट को इस्तमाल करने के बाद उससे जुड़े रिव्यू को हमें वीडियो के माध्यम से भेजे और वो वीडियो हमारी यूट्यूब द्वारा दिखाई जाएगी आज किये प्रोड़क्ट से जुड़ी जानकारी के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी किसी नए प्रोड़क्ट के साथ में जाने से पहले हमसे जुड़ने की सभी जानकारिया नीचे डिस्क्रिप्सन बॉक्स में जाकर एक बार जरूर देगें कर दो किये जानकारी की साथ में जानकारी की साथ में